इन कांच के गोलियों को देखिए, ये एक एक दूसरे के ऊपर कितनी सफ़ाई से रखी हुई हैं। क्या ये कांच के मनके जैसे लगते हैं? नहीं, यह सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल की संरचना है। यह क्रिस्टल कैसे बनते हैं? ये परमाणु आपस में कैसे जुड़े होते हैं? इन परमाणुओं के बीच में किस प्रकार का बंध होता है? सामान्य नमक में सोडियम और क्लोरीन के बीच में रासायनिक बंध होता है। रासायनिक बंध दो आसान परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों के बीच में साझेदारी है। रासायनिक बंध विभिन्न प्रकार के होते हैं। ये है सहबंध, सहसंयोजी बंध, धात्विक बंध और आयनिक बंध, जिसे विद्युत संयोजी बंध भी कहते हैं। सहबंध में इलेक्ट्रॉन के बीच में साझेदारी होती है। उदाहरण के तौर पर क्लोरीन अणु में प्रत्येक क्लोरीन परमाणु अपना इलेक्ट्रॉन देकर उनके आपस के बंध को बनाते हैं। यदि किसी तरह से बंध टूटता है तो प्रत्येक क्लोरीन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को वापस ले लेते हैं। इससे प्रत्येक परमाणु में समान विद्युत ऋणात्मकता दिखती है। सहसंयोजी बंध में एक परमाणु एक जोड़े इलेक्ट्रॉन को दूसरे परमाणु को दे देता है। धात्विक बंध में प्रत्येक धात्विक परमाणु वैद्युत धनात्मक होता है। अन्य शब्दों में धातु इलेक्ट्रॉन उत्सर्जी प्रवृत्ति के होते हैं। एक आयनिक बंध को वैद्युत संयोजी बंध भी कहते हैं। यह इलेक्ट्रॉन के आपसी विनिमय से बनता है। प्रारंभिक अवस्था में इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है। सोडियम और क्लोरीन एक दूसरे को एक इलेक्ट्रॉन देकर बंध बनाते हैं। चूँकि क्लोरीन सोडियम की अपेक्षा अधिक वैद्युत ऋणात्मक है, वह इलेक्ट्रॉनों के साझे जोड़े को अपनी तरफ़ आकर्षित कर लेता है, जिससे क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन का लाभ और सोडियम के एक इलेक्ट्रॉन की हानि होती है। विद्युत ऋणात्मकता में जितना अंतर होगा, आयनिक प्रवृत्ति उतनी अधिक होगी।
आयनीकरण आयनों के बनने की प्रक्रिया है। परमाणुओं के बीच का वैद्युत संयोजी बंध ऋणायन और धनायन को बनाता है। धनायन धनात्मक आवेशित होते हैं, ऋणायन ऋणात्मक आवेशित होते हैं। आयनिक बंध बनाने के लिए परमाणु के द्वारा इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की प्रवृत्ति को विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं। अधातु वैद्युत ऋणात्मक होते हैं। इस क्लोरीन के परमाणु को देखिए, इसकी परमाणु संख्या 17 है। यह न्यूट्रल है क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है। इसके इलेक्ट्रॉन के एल और एम कक्ष में चक्कर लगाते रहते हैं। इसके बाहरी कक्ष में सात इलेक्ट्रॉन हैं। क्लोरीन परमाणु ऑक्टेट नियम को पूरा नहीं कर पा रहा, इसलिए यह अस्थायी इलेक्ट्रॉनिक संरचना का है। क्लोरीन एक वैद्युत धनात्मक परमाणु से एक इलेक्ट्रॉन लेकर क्लोराइड ऋणायन बनाता है। इसके बाहरी कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन हैं, अतः यह स्थायी इलेक्ट्रॉनिक संरचना है। इस ऑक्सीजन के परमाणु को देखिए, इसकी परमाणु संख्या आठ है। यह न्यूट्रल है क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है। इसके इलेक्ट्रॉन के और एल कक्ष में चक्कर लगाते हैं। इसके बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हैं। ऑक्सीजन परमाणु ऑक्टेट नियम को पूरा नहीं कर पा रहा है, इसलिए यह अस्थायी इलेक्ट्रॉनिक संरचना है। ऑक्सीजन एक वैद्युत धनात्मक परमाणु से दो इलेक्ट्रॉन लेकर ऑक्साइड ऋणायन बनाता है। इसके बाहरी कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन हैं, अतः यह स्थायी इलेक्ट्रॉनिक संरचना है। वैद्युत धनात्मकता को इलेक्ट्रॉन उत्सर्जी प्रवृत्ति मानते हैं। धातु वैद्युत धनात्मक होते हैं।
इस सोडियम के परमाणु को देखिए। इसकी परमाणु संख्या 11 है। यह न्यूट्रल है क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है। इसके इलेक्ट्रॉन के एल और एम कक्ष में चक्कर लगाते रहते हैं। इसके बाहरी कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन है। सोडियम परमाणु की इलेक्ट्रॉनिक संरचना अस्थायी है, क्योंकि ये ऑक्टेट नियम को पूरा नहीं कर पा रहा है। सोडियम एक इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करके स्थायी सोडियम धनायन धनात्मक आयन बनाता है। इस कैल्शियम के परमाणु को देखिए। इसकी परमाणु संख्या 20 है। यह न्यूट्रल है क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है। इसके इलेक्ट्रॉन के, एल, एम और एन कक्ष में चक्कर लगाते रहते हैं। इसके बाहरी कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन हैं। कैल्शियम परमाणु की संरचना अस्थायी है क्योंकि ये ऑक्टेट नियम को पूरा नहीं कर पा रहा है। कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करके स्थायी कैल्शियम धनायन धनात्मक आयन बनाता है। आधुनिक आवर्त सारणी को देखिए। अधातु आवर्त सारणी के दाएँ भाग में और धातु बाएँ भाग में स्थापित किए गए हैं। वैद्युत संयोजी बंध धातु और अधातु वैद्युत ऋणात्मकता के बड़े अंतर के कारण बनते हैं। उदाहरण के तौर पर वैद्युत धनात्मक सोडियम अधिक वैद्युत ऋणात्मक क्लोरीन से बंध बनाकर सोडियम क्लोराइड बनाता है।